कितनी है द अंडरटेकर की नेटवर्थ? डेडमैन के नाम से मशहूर रेसलर का असली नाम तक नहीं जानते लोग। द अंडरटेकर को डेडमैन भी कहा जाता है। इसके पीछे की वजह है कि wwe में इनका किरदार 1990 से प्रोफेशनल रेसलिंग कर रहे थे। 2020 में उन्होंने इससे संन्यास का ऐलान कर दिया था। प्रोफेशनल रेसलर द अंडरटेकर साल 2020 में आधिकारिक तौर पर रिटायर हो चुके हैं, लेकिन फाइट के दीवानों पर आज भी वो राज करते हैं। डेडमैन के नाम से मशहूर इस अट्ठावन वर्षीय रेसलर की तीन पत्नियों से चार बच्चे हैं और द अंडरटेकर का असली नाम मार्क विलियम कैलावे है। छह फुट दस इंच लंबे और 140 किलो वजनी अंडरटेकर अमेरिका के ऑस्टिन टेक्सास में रहते हैं। उनकी पत्नी का नाम मिशेल मॉक्यूल है। द अंडरटेकर का रेसलिंग करियर तीन दशक लंबा रहा। रेसलिंग से शोहरत के साथ ही द अंडरटेकर ने खूब कमाई भी की। उनकी नेटवर्थ 17 मिलियन डॉलर यानी करीब एक अरब चालीस करोड़ रुपए आंकी गई है। अपने करीब तीन दशक लंबे प्रोफेशनल रेसलिंग करियर के दौरान वे ज्यादातर समय टॉप सुपरस्टार के रूप में ही पहचाने गए। रिटायरमेंट के बाद द अंडरटेकर लेजेंड कॉन्ट्रैक्ट के साथ wwe से जुड़े हुए हैं। इस करार की वजह से उन्हें हर साल wwe की तरफ से 2.5 मिलियन डॉलर यानी करीब 21 करोड़ रुपए मिलते हैं। किया है खूब निवेश। द अंडरटेकर की आय का जरिया केवल wwe नहीं है, उन्होंने कई कंपनियों में निवेश किया है। उन्होंने business partner Scott Evan Hart के साथ मिलकर 2006 में लवलैंड कोलोराडो में एक प्रॉपर्टी 2.4 मिलियन डॉलर में खरीदी थी। अब प्रॉपर्टी की कीमत 3.96 मिलियन डॉलर हो चुकी है। इसके अलावा उन्होंने एवन हार्ट के साथ रियल एस्टेट में काफी निवेश किया है। वे प्रॉपर्टी खरीदते हैं और मुनाफे में उसे बेच देते हैं। द अंडरटेकर ऑस्टिन टेक्सास में बहुत बड़े घर में रहते हैं। इस घर में सभी मॉडर्न सुख सुविधाएं मौजूद हैं। द अंडरटेकर कार और बाइक्स के बहुत बड़े शौकीन हैं। द अंडरटेकर के पास Bentley Continental GT, Cadillac ATS, Jeep Wrangler Rubicon जैसी कई महंगी गाड़ियां और हार्ले डेविडसन के अलग-अलग मॉडल के चार बाइक्स भी मौजूद हैं। अंडरटेकर के पास कुल 16 कार हैं। अंडरटेकर का करियर। द अंडरटेकर ने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तासी में की थी। सर्वाइवर सीरीज 1990 में द अंडरटेकर के रूप में wwe में अपना डेब्यू किया। उन्होंने wwe के सबसे बड़े इवेंट रेसलमेनिया में लगातार 21 मैच जीते थे। द अंडरटेकर चार बार के wwe चैंपियन, तीन बार के वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन, एक बार के हार्डकोर चैंपियन, छह बार के WWE world tag team champion और एक बार WCW tag team champion रहे हैं।